नमस्कार, welcome you guys once again. स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से बीएससी पार्ट थर्ड के लिए जो हमने क्लासेस शुरू की थी, लेक्चर सीरीज़ शुरू की है, उसमें आज हम हमारा लेक्चर नंबर सिक्स लेकर आए हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, जो कि है आपके amino acids, peptides, protiens और nucleic acids. ठीक है, तो जो पिछले लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था, हम क्या पढ़ रहे थे, amino acids के बारे में हम पढ़ चुके हैं, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ देख चुके हैं, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ चल रही थी। तो हम पिछले लेक्चर में देखा था कि हम उन रिएक्शंस को स्टडी कर रहे थे जो अमीनो एसिड के NH2 ग्रुप की वजह से, यानी amino ग्रुप की वजह से होती हैं, है ना। और उनमें हमने कुछ रिएक्शंस कर भी ली थी ऑलरेडी, है ना, कुछ रिएक्शंस को हम पढ़ भी चुके थे। तो हम आज भी उन्हीं रिएक्शंस को कंटिन्यू करने वाले हैं। कुछ एक दो रिएक्शन बची हुई हैं, उनको भी कंप्लीट कर लेते हैं भाई। ठीक है, तो क्या चल रही थी कि अल्फा एमिनो अम्ल की NH2 समूह के कारण कारण अभिक्रियाएं, ठीक है, जिसमें हमने कई सारी रिएक्शंस को ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो आज जो हम रिएक्शन पढ़ने वाले हैं वो है कार्बिल एमीन परीक्षण। कार्बिल एमीन परीक्षण सबने नाम सुना होगा इसका भाई, जब आपने एमीन्स पढ़े होंगे सेकेंड ईयर में तो उसमें डेफिनेटली पढ़ी होगी कार्बिल एमीन परीक्षण। ये क्या होता है, अमीन्स की एक पहचान करने का एक तरीका है, उनका परीक्षण एक टेस्ट है कि हम कैसे कोई कंपाउंड हमको दिया गया है, हम कैसे प्रूफ करेंगे कि उसमें अमीन है। तो उसके लिए एक स्पेसिफिक टेस्ट होता है, कौन सा, कार्बिल एमीन टेस्ट। इसमें क्या होता है भाई, जो आपका जो अमीन होता है उसको क्लोरोफॉर्म और क्षार के साथ गर्म किया जाता है, है ना। और क्या अगर कुछ बैड स्मेलिंग कंपाउंड बनता है, फाउल स्मेलिंग, मतलब बहुत गंदी स्मेल आती है, क्या बनता है, आइसोसाइनाइड बनता है। और आइसोसाइनाइड की स्मेल जो होती है बहुत बहुत ज़्यादा गंदी होती है। तो अगर कोई बैड स्मेलिंग कंपाउंड बन रहा है, इसका मतलब उसके अंदर एमीन मौजूद है। क्या बन रहा है उसके अंदर, आइसोसाइनाइड, और इसी को बोलते हैं हम कार्बिल एमीन परीक्षण बोलते हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे, और ये किसके किसके बारे में बताता है, इसका मतलब कि अल्फा amino acids जो होते हैं उसमें amino ग्रुप होता है, क्योंकि amino ग्रुप होगा तभी तो कार्बिल एमीन परीक्षण देगा, अगर नहीं होता तो कार्बिल एमीन परीक्षण भी नहीं होता। तो हम यहाँ लिखेंगे कि अल्फा अमीनो अम्ल को किसके साथ, KOH तथा क्लोरोफॉर्म के साथ गर्म करने पर आइसोसाइनाइड आइसोसाइनाइड प्राप्त होता है।
ठीक है, आइसोसाइनाइड प्राप्त होता है। इसे कार्बिल एमिन परीक्षण कहते हैं। ठीक है, तो क्या होगा यहाँ पर, कोई हमारा अल्फा अमीनो अम्ल होगा, कोई सा भी हो सकता है। उसमें दो ग्रुप होते हैं, एक तो होता है सी ओ एच और एक होता है हमारे पास अमीन ग्रुप, ठीक है, एन एच टू ग्रुप। जब हम इसको रिएक्ट कराएंगे किसके साथ, क्लोरोफॉर्म के साथ, साथ में हम क्या लेंगे, के ओ एच लेंगे, और क्या फॉर्मेशन होगी हमारे पास, हमारे पास फॉर्मेशन होगी आइसोसाइनाइड की। कैसे फॉर्मेशन होगी आइसोसाइनाइड की, तो हमें क्षार तो बहुत ज़्यादा लेना पड़ेगा क्योंकि बार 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 हर स्टेप में हमें क्षार की ज़रूरत पड़ेगी। तो थ्री के ओ एच लेंगे तो हमारे पास क्या बनेगा, हमारे पास बनेगा R C H C O O H और यहाँ पर बन जाएगा एन ट्रिपल बॉन्ड सी। कुछ इस तरीके का काम आइसोसाइनाइड बन जाएगा, जिसकी कैसी स्मेल होती है, फाउल स्मेल होती है, ठीक है, बहुत गंदी स्मेल होती है, बैड स्मेल, ठीक है। ये बनेगा, साथ में क्या बनेंगे, थ्री एच टू ओ के मॉलिक्यूल्स बाहर निकलेंगे, साथ में थ्री के सी एल मॉलिक्यूल बनेंगे, ठीक है। तो ये रिएक्शन होना है कार्बिल एमिन परीक्षण में। अब ये रिएक्शन होता कैसे है वो देख लेते हैं भाई, इसका मैकेनिज्म, मैकेनिज्म देख लेते हैं। सबसे पहले ये दो रिएक्ट करते हैं, आप लोगों ने पढ़ा होगा, एमीन्स में भी पढ़ रखा होगा। तो इस रिएक्शन के अंदर जो इंटरमीडिएट बनता है, मध्यवर्ती बनता है, वो कौन होता है, कार्बीन होता है। इस रिएक्शन के अंदर कार्बीन की फॉर्मेशन होती है। तो सबसे पहले कौन रिएक्ट करेगा भाई, मैं ऐसे लिख सकती हूँ, ये है C H C L C L C L, और आपके पास क्या है भाई, क्षार होता है के ओ एच, बेस है, पॉजिटिव होता है, और ये क्या होता है, नेगेटिव। और क्षार का काम क्या होता है भाई, प्रोटॉन लेना। तो ये क्या करेगा, यहाँ पर प्रोटॉन ले लेगा। जैसे ही प्रोटॉन लेगा ये कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, बॉन्ड कार्बन पर। इसको बोलेंगे, जिससे ये जो कार्बन की फॉर्मेशन होती है उसको अल्फा एलिमिनेशन बोला जाता है, अल्फा एलिमिनेशन। तो जो कार्बीन का निर्माण यहाँ पर जो होगा वो अल्फा एलिमिनेशन से होता है। अल्फा एलिमिनेशन का मतलब जब दो ग्रुप का एलिमिनेशन क्या होता है, विलोपन, जब कोई दो ग्रुप बाहर निकल जाते हैं ना, और जब दोनों निकलने वाले ग्रुप एक ही कार्बन से निकलें तो उसको क्या बोला जाता है, अल्फा एलिमिनेशन, यानी अल्फा विलोपन। तो यहाँ जो कार्बीन की फॉर्मेशन होती है उस मैकेनिज्म को कहा जाता है अल्फा एलिमिनेशन। तो सबसे पहले क्या होगा, क्षार यहाँ से प्रोटॉन लेगा और क्या बाहर निकालेगा भाई, एच टू ओ के रूप में बाहर निकल जाएगा। बचेगा क्या, बचेगा ये बनेगा C minus C L C L, और यहाँ पर भी क्या है, सी एल है, ठीक है। अब क्या होगा, इस पर लोन पेयर आ गए। अब क्या होगा, जैसे ही नेगेटिव चार्ज आएगा ये जो क्लोरीन है ये अपने इलेक्ट्रॉन लेकर बाहर निकल जाएगा। ये भाई साहब क्या करेंगे, अपने इलेक्ट्रॉन जो इसने शेयरिंग में दिए थे वो दोनों लेकर बाहर निकल जाएंगे, और बाहर निकल जाएंगे तो यहाँ से के प्लस, यहाँ से सी एल माइनस बाहर निकलेगा, तो दोनों मिलकर क्या बना लेंगे, के सी एल। के सी एल बाहर निकल जाएगा, बचेगा क्या, बचेगा केवल ये सी सी एल टू क्या बचेगा? या फिर ऐसे लिखूं सी सी एल टू बचेगा, यहाँ ऐसे लिख दो भाई, इसी को ऐसे भी लिख सकते हो, सी एल सी एल और ये लोन पेयर, इसको बोलते हैं डाई क्लोरोकार्बिन। क्या है ये? डाई क्लोरो कार्बीन बन गया। क्या बन गया भाई? कार्बीन बन गया। अब ये क्या होता है? कार्बीन हमारे पास एक इलेक्ट्रोफाइल बन गया। ये इलेक्ट्रोफाइल होता है। इलेक्ट्रोफाइल मतलब जिनके पास इलेक्ट्रॉनों की कमी होती है। फिर बहुत से बच्चे तो ऐसे महान होते हैं, वो तो ये बोलेंगे मैडम यहाँ तो लोन पेयर है, और लोन पेयर है तो इलेक्ट्रॉनों की कमी कैसे हो गई? लोन पेयर होते हैं तो फिर तो वो तो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन हो गए। अरे भाई साहब लोन पेयर तो हैं, लेकिन ये लोन पेयर को दे नहीं सकता। क्यों नहीं दे सकता? क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन गिन लो भाई कितने हैं। इस बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन है, दो और दो चार और दो छः, टोटल कितने इलेक्ट्रॉन है इसके पास? छः इलेक्ट्रॉन है। और जो छः इलेक्ट्रॉन होते हैं इनकी खुद की अष्टक पूरी नहीं है, इनके पास खुद इलेक्ट्रॉनों की कमी है, तो ये दूसरे को इलेक्ट्रॉन क्या देंगे? जब तक इनकी अष्टक पूरी नहीं होगी, इनके पास आठ इलेक्ट्रॉन पूरे नहीं होंगे, तब तक ये किसी को भी इलेक्ट्रॉन नहीं दे सकते। इसलिए ये जो कार्बीन्स होते हैं ये क्या होते हैं? इलेक्ट्रोफिलिक होते हैं। क्या होते हैं? इलेक्ट्रोफाइल होते हैं, इनके पास इलेक्ट्रॉनों की कमी होती है। अब ये किस पर रिएक्ट करेंगे? अब हमारे पास क्या है भाई? हमारे पास है amino एसिड, ये है amino acid. नाइट्रोजन के पास क्या होते हैं? लोन पेयर। क्या है हमारे पास? C C L two carbene. Carbene के पास क्या है भाई? इलेक्ट्रॉनों की कमी है, यहाँ इलेक्ट्रॉनों की अधिकता है, इसके पास लोन पेयर है, इसके पास कमी है, तो ये क्या करेगा? दानवीर बन के इसको अपने इलेक्ट्रॉन दे देगा। दे देगा भाई तो दे दिया, चलो कोई बात नहीं, दे दिए, दे देगा तो रोक थोड़ी सकते हैं देने वाले को। तो ये बनेगा H, इधर लगा दूं H, और यहाँ पर कौन जुड़ गई? सी सी एल टू। नाइट्रोजन ने चार बॉन्ड बनाए तो इस पर कैसा चार्ज आएगा? पॉजिटिव, ठीक है। और यहाँ पर क्या आएगा? नेगेटिव। इसने इलेक्ट्रॉन ले लिए, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन मिल गए इसको दो, और दो इलेक्ट्रॉन मिलेंगे तो इस पर चार्ज क्या आएगा भाई? नेगेटिव आएगा। फिर आगे कौन है हमारे पास? क्षार तो भरपूर मात्रा में मौजूद है, बेस तो हमने भरपूर ले रखे हैं, ठीक है। तो अब क्या होगा? बेस क्या करेगा भाई? यहाँ से क्या करेगा बेस? यहाँ से एक प्रोटॉन को लेगा, ठीक है, प्रोटॉन को लेगा। मैं इसको ऐसे लिखूँ सी एल और सी एल, ठीक है। जैसे ही प्रोटॉन को लेगा, प्रोटॉन अपना बॉन्ड इधर शिफ्ट करेगा। कहाँ शिफ्ट करेगा? नाइट्रोजन और कार्बन के बीच। H प्लस तो निकल जाएगा, लेकिन अपने इलेक्ट्रॉन तो छोड़ जाएगा, और ये यहाँ शिफ्ट होगा। जैसे ही यहाँ शिफ्ट होगा, यहाँ से कौन बाहर निकल जाएगा? सी एल माइनस। कौन बाहर निकलेगा? सी एल माइनस बाहर निकलेगा। तो यहाँ से क्या क्या बाहर निकलेगा भाई? O H minus H plus लेगा तो क्या बनाएगा? एच टू ओ। एक तो एच टू ओ बाहर निकलेगा, दूसरा यहाँ से कौन निकल रहा है? सी एल माइनस। यहाँ पर कौन है? के प्लस। तो क्या बना लेंगे ये भाई? के सी एल बना लेंगे। एक के सी एल और एक एच टू ओ तो यहाँ बाहर निकला, बचेगा क्या? R C H C O O H, यहाँ पर है आर, यहाँ पर एक एच बच जाएगा क्योंकि एक एच प्लस तो निकल गया, अपने इलेक्ट्रॉनों को कहाँ दे गया? नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में इलेक्ट्रॉन छोड़ गया, और इस कार्बन पर क्या है? नेगेटिव चार्ज, और इससे कौन जुड़ा हुआ है? एक सी एल जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब आगे क्या होगा भाई? मैं इसको ऐसे लिखूं, अब आगे क्या होगा? यहाँ पर ले चलते हैं रिएक्शन को। नेक्स्ट क्या होने वाला है इसमें?
नेक्स्ट क्या होने वाला है, अभी हमारे पास के ओ एच है ना भाई, के ओ एच खत्म थोड़ी ना हुआ है, तीन मॉलिक्यूल थे, कितने यूज़ हुए हैं अभी तो, एक यहाँ यूज़ हुआ है, एक यहाँ यूज़ हुआ है, तीसरा तो बचा हुआ है, तीसरे को भी तो यूज़ करना है। तो ये के club plus O H minus, तो ये क्या करेगा ओ एच माइनस, यहाँ से जो ओ एच माइनस होगा फिर से क्या करेगा, प्रोटॉन लेगा। जैसे ही प्रोटॉन लेगा तो ये कहाँ करेगा अपने बॉन्ड शिफ्ट, यहाँ बॉन्ड शिफ्ट करेगा। और जैसे ही यहाँ बॉन्ड शिफ्ट करेगा यहाँ से कौन निकलेगा भाई, सी एल माइनस बाहर निकलेगा। यहाँ के प्लस है, यहाँ से सी एल माइनस, एक तो निकलेगा बाहर कौन, के C L. O H minus ने एच प्लस ले लिया, क्या बना लिया भाई, एच टू ओ। तो एक के सी एल यहाँ से निकला, एक एच टू ओ यहाँ से निकला, और ये किसमें चेंज हो गया, ये चेंज हो गया भाई R C H C O O H, यहाँ पर क्या है N triple bond C, N पर कैसा चार्ज है पॉजिटिव, सी पर कैसा चार्ज है नेगेटिव। तो ये क्या बन गया, ये बन गया आइसोसाइनाइड। क्या बन गया भाई, आइसोसाइनाइड, ठीक है, ये बनता है आइसोसाइनाइड। और आइसोसाइनाइड बनेगा तो इसकी बहुत गंदी सी स्मेल आएगी। तो इसका मतलब जैसे ही आइसोसाइनाइड बनेगा तो इस बात की पुष्टि हो जाती है कि इसके अंदर amino ग्रुप होता है, क्योंकि आइसोसाइनाइड कौन बनाते हैं, कौन देते हैं, एमीन्स देते हैं। नोट कीजिए आप जल्दी से मैकेनिज्म, आगे चलते हैं फिर। दिख गया ना कैसे कैसे, तीन तो के सी एल बने, कहाँ है तीन के सी एल, एक के सी एल इधर निकला, ठीक है, एक के सी एल यहाँ है, एक के सी एल यहाँ है, एक के सी एल वहाँ है, टोटल कितने के सी एल निकले, तीन। तो वहाँ लिखे हुए हैं तीन के सी एल, तीन एच टू ओ निकलने चाहिए, एक एच टू ओ यहाँ है, एक एच टू ओ इधर है, एक एच टू ओ उधर है, टोटल कितने एच टू ओ बाहर निकले, तीन। इसलिए पूरा रिएक्शन क्या हुआ, एक तो आइसोसाइनाइड बना, या तो आइसोसाइनाइड को आप ऐसे लिखिए एन पॉजिटिव सी माइनस, या तो फिर इसको ऐसे दिखाइए कोऑर्डिनेट बॉन्ड। कोऑर्डिनेट बॉन्ड दिखाओगे तो चार्ज नहीं आएंगे, और चार्ज दिखाओगे तो कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा। तो जो हमने इस तरह से दिखाया, तो आप इस तरह से दिखाइए चाहे इस तरह से दिखाइए, बात क्या है भाई, सेम होती है, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे नेक्स्ट रिएक्शन पर। अगली जो रिएक्शन है वो है एच एन ओ टू के साथ अभिक्रिया। रिएक्शन करानी है भाई किसके साथ, एच एन ओ टू के साथ। और ये बिल्कुल वैसे ही रिएक्शन होगी जैसी अमीन देते हैं, किसके साथ, एच एन ओ टू और N A N O two plus H C L, याद है ना। एच एन ओ टू किससे बनता है, अगर आपको याद हो तो N A N O two plus H C L की रिएक्शन कराएंगे तो इससे क्या बनता है, एच एन ओ टू बनता है ना, एच एन ओ टू बनता है ना। और ये एच एन ओ टू क्या करता है, अमीन के साथ, अगर कोई अमीन मौजूद है अमीन के साथ ये एच एन ओ टू क्या करता है, रिएक्ट करता है और इस अमीन को किस में चेंज कर देता है, डाई एजो कंपाउंड में चेंज कर देता है, एन टू प्लस में चेंज कर देता है, है ना, नाइट्रोजन गैस। और ये तो गैस है, एन टू प्लस क्या है, गैस है। जैसे इसको हल्का सा हीट करो यहाँ से आर प्लस बनता है और एन टू गैस जो है वो बाहर निकल जाती है। कौन सी रिएक्शन है, अगर आपको याद हो अमीन्स में पढ़ी होगी, डेफिनेटली पढ़ी होगी, टू हंड्रेड परसेंट पढ़ी होगी। कौन सी रिएक्शन है, इसको बोलते हैं डाई एजोटीकरण अभिक्रिया, याद है ना, डाई एजोटाइजेशन रिएक्शन। कौन सी रिएक्शन है ये, डाई एजोटाइजेशन रिएक्शन है, जिसको आप सैंडमेयर के नाम से भी जानते हैं कुछ लोग, ठीक है, याद आ रही होगी ये रिएक्शन देख देख के। वही रिएक्शन अब अमीन, अमीन ग्रुप इसमें भी होता है, कार्ब सॉरी amino acids में, तो यहाँ पर भी सेम रिएक्शन होगी। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, तो हम लिख सकते हैं कि एच एन ओ टू के साथ अल्फा अमीनो अम्ल अभिक्रिया करके क्या बनाते हैं, अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड, यानी कि अल्फा हाइड्रोक्सी अम्ल बनाते हैं, बनाते हैं भाई। क्या बनेंगे भाई, अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड बनेंगे। कैसे बनेंगे देख लेते हैं। ये है हमारे पास, <clears throat> मैं ऐसे लिखूं सी ओ ओ एच, क्या है भाई ये, अल्फा अमीनो एसिड है, ठीक है। हमारे पास क्या है भाई रिएक्शन में, रिएक्शन में दे रखा है एच एन ओ टू। मैं एच एन ओ टू को ऐसे लिख सकती हूँ एन डबल बॉन्ड ओ और एक तरफ लिख सकती हूँ ओ एच। क्या मैं लिख सकती हूँ ऐसे एच एन ओ टू को, लिख सकते हैं भाई, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ से एच, इन शॉर्ट बताऊँ तो यहाँ से एच और यहाँ से ओ एच बाहर निकल जाएंगे। बाहर निकल जाएंगे तो कौन होगा, एच टू ओ बाहर निकल जाएगा, ठीक है। एच टू ओ बाहर निकल जाएगा तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा R C H C O O H, यहाँ पर है एन, एक एच जुड़ा हुआ है, इससे एक और एन जुड़ गया, उससे जुड़ा हुआ डबल बॉन्ड ओ, क्या जुड़ा हुआ है भाई, डबल बॉन्ड ओ। और एच एन ओ टू हम जानते हैं नाइट्रस अम्ल होता है, क्या होता है भाई, नाइट्रस एसिड। एसिड है कौन सा, नाइट्रस एसिड है, ये बना भाई, ठीक है। अब अगले स्टेप में क्या होगी, यहाँ पर टोटोमेरिज्म जैसा भाई स्टेप आएगा, टोटोमेरिज्म होगी, ठीक है। तो क्या बनेगा, ये एच अपने इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट करेगा, तो ये वाले इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएंगे, ऑक्सीजन पर। जैसे ही ऑक्सीजन पर जाएंगे, ऑक्सीजन पर कैसा चार्ज आएगा, माइनस चार्ज। यहाँ से कौन निकलेगा, एच प्लस, तो माइनस और प्लस मिलकर बॉन्ड बना लेंगे, तो ये क्या बन जाएगा, ये कुछ ऐसा बन जाएगा R C H C O O H, यहाँ पर एन डबल बॉन्ड एन और यहाँ पर क्या बन गया भाई, ओ एच बन गया। कौन सा ग्रुप आ गया यहाँ पर, ओ एच ग्रुप आ गया, ऑक्सीम बन गया। ये क्या बन गया, ऑक्सीम जैसा बन गया ना कुछ के, लेकिन ऑक्सीम नहीं है ये, ऑक्सीम तो तब होता है जब सी डबल बॉन्ड एन होता है ना, लेकिन अभी ये क्या है, एन डबल बॉन्ड एन है, और एन डबल बॉन्ड एन में क्या बनते हैं, डाई एजो कंपाउंड्स बनते हैं। क्या बनते हैं, डाई एजो कंपाउंड। तो अभी ये क्या बना है, एक डाई एजो कंपाउंड बना है। अब क्या होगा, क्योंकि एच एन ओ टू लिया हुआ है, एच एन ओ टू क्या होता है, अम्ल होता है, और अम्ल होता है तो अम्ल क्या देता है भाई, एच प्लस देगा। एक ही एच एन ओ टू नहीं होगा ना, बहुत सारे एच एन ओ टू के मॉलिक्यूल होंगे। ये रिएक्शन होती ही अम्लीय माध्यम में। जब इस किसकी रिएक्शन कराई जाती है, एन ए एन ओ टू, साथ में कौन लिया जाता है, एच सी एल, और एच सी एल क्या होता है, अम्ल। ठीक है, ये रिएक्शन होती ही अम्लीय माध्यम में। जो अम्लीय माध्यम होगा तो एच प्लस तो होगा ही, और एच प्लस होगा तो उसे लेने वाला भी होगा। कौन है भाई, ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं, लोन पेयर। ये क्या कर लेगा, एच प्लस ले लेगा। जैसे ही एच प्लस लेगा ये क्या बना लेगा, N double bond N O H two plus बना लेगा। अब ओ एच टू पर प्लस आया तो गड़बड़ हो गई है ना, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पॉजिटिव चार्ज को बर्दाश्त ही नहीं कर सकते हैं, कितनी बार बताया आपको। तो अब क्या होगा भाई, ये ना जो नाइट्रोजन है इसके पास लोन पेयर है, ये अपने लोन पेयर इधर शिफ्ट करेगा, जैसे शिफ्ट करेगा यहाँ से कौन बाहर निकल जाएगा, पानी बाहर निकल जाएगा, माइनस क्या हो जाएगा एच टू ओ, और ये क्या बन जाएगा R C H C O O H, और यहाँ बन गया एन ट्रिपल बॉन्ड एन, और इस पर कैसा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। कैसा चार्ज आ गया, पॉजिटिव। अब तो बस क्या एन टू ग्रुप तो बन ही गया है, बस इसको जरा सा हल्का सा हीट करेंगे और यहाँ से ये जो एन टू गैस है ये बाहर निकल जाएगी, तो माइनस क्या हो जाएगा, माइनस एन टू गैस है भाई बाहर निकल जाएगी। और जिस भी रिएक्शन के अंदर गैस बाहर निकलती है वो रिएक्शन एंट्रोपिकली फेवरेबल होता है, यानी उसकी एंट्रोपी बढ़ जाती है रिएक्शन की, और ऐसे रिएक्शन बहुत ज़्यादा रेट से होते हैं, यानी बहुत ज़्यादा स्पीड में होते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही एन टू निकल जाएगी तो यहाँ पर क्या छोड़ जाएगी भाई, यहाँ पर छोड़ जाएगी पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि अपने इलेक्ट्रॉन लेकर निकल गई है। तो, तो ये किससे रिएक्ट करेगा, इसकी रिएक्शन करा देंगे भाई एच टू ओ से, ठीक है, किससे करा देंगे, एच टू ओ से। तो जैसे ही एच टू ओ से रिएक्ट कराएंगे, यहाँ पॉजिटिव चार्ज ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं, लोन पेयर, तो यहाँ से एच प्लस होता है और ये ओ एच माइनस होता है, तो इसका ओ एच माइनस वाला भाग यहाँ अटैक कर देगा और ये क्या बनेगा, सी एच, यहाँ बन जाएगा ओ एच, और ये सी ओ ओ एच तो है ही, तो ये क्या बन गया, सी ओ एच की कौन सी पोजीशन है, अल्फा, तो इसको बोलेंगे क्या बन गया भाई, अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड बन गया। क्या बन गया, अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड बन गया। तो नोट कीजिए जल्दी से,
मेरी वाली बिल का ला मैं की होगी हाँ हाँ अच्छा जो आगे है वो।
हम्म, कीजिए भाई जल्दी से नोट। चलते हैं फिर आगे।
होगा। उसकी भी
जो नेक्स्ट रिएक्शन है इसकी वो है एच आई के साथ।
कह रहा कि दूसरा।
अगली रिएक्शन भी लिख लेते हैं, किसके साथ, एच आई के साथ अभिक्रिया। इसके बाद एन एच टू ग्रुप की वजह से जितनी भी रिएक्शन है वो खत्म हो जाएंगी। फिर कौन सा ग्रुप बचेगा, सी ओ एच ग्रुप। उस ग्रुप से कौन सी रिएक्शंस होंगी वो देखेंगे। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि जब अल्फा amino acid को एच आई के साथ गर्म करते हैं, तो ये हम लिख सकते हैं कि जब अल्फा अमीनो अम्ल को किसके साथ, एच आई के साथ गर्म करते हैं, गर्म करते हैं तो एमिनो समूह, एमिनो ग्रुप क्या हो जाता है, एमिनो समूह क्या हो जाता है, बाहर निकल जाता है, बाहर निकल जाता है। यानी कि यहाँ से एन एच टू ग्रुप जो है, यानी अमोनिया के रूप में क्या होगा, बाहर निकल जाएगा। अब एन एच टू के रूप में तो निकलेगा नहीं, लेकिन अमोनियम के रूप में निकलेगा, ठीक है। और केवल कौन सा ग्रुप रह जाएगा अमीनो एसिड में, एन एच टू तो निकल गया, केवल क्या रह गया, कार्बोक्सिलिक अम्ल, यानी कि बाहर निकल जाता है। और केवल क्या बनते हैं, और क्या बनते हैं, कार्बोक्सिलिक अम्ल बनते हैं भाई, कार्बोक्सिलिक एसिड बनते हैं। क्या रिएक्शन होगी लिख लो भाई। कोई अमीनो एसिड है R C H C O O H, यहाँ पर कौन सा ग्रुप जुड़ा हुआ है, एन एच टू ग्रुप जुड़ा हुआ है। हम जान, हमने इसकी रिएक्शन किसके साथ कराई, हमने इसकी रिएक्शन कराई है भाई एच आई के साथ। Three moles of H I लिए हैं, जैसे ही एच आई रिएक्ट करेगी स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो यहाँ से क्या बनेगा, केवल बनेगा R C H two C O O H और साथ में बाहर कौन निकलेगी, N H four I, ammonium iodide. कौन बाहर निकल गया भाई, अमोनियम आयोडाइड बाहर निकला, साथ में और कौन बाहर निकलेगी, थ्री एच आई लिए हैं तो दो आयोडीन और बचे, तो क्या बना लेंगे वो, आई टू बना लेंगे। तो ये बाहर निकल जाता है, कार्बोक्सिलिक अम्ल बनता है, अमोनियम आयोडाइड और आयोडीन बाहर निकल जाते हैं। ये थी रिएक्शंस का amino acids की, किसकी वजह से, एन एच टू ग्रुप की वजह से। नोट कीजिए जल्दी, फिर हम देखने वाले हैं कि सी ओ ओ एच ग्रुप की वजह से कौन-कौन सी रिएक्शंस होती हैं यहाँ पर। अब हम रिएक्शन देखने वाले हैं कौन से, सी ओ एच ग्रुप की वजह से जो अभिक्रियाएं होती हैं वो। तो हम यहाँ लिख सकते हैं सी ओ एच समूह के कारण अभिक्रियाएं। अब तक तो हमने वो रिएक्शंस देखी थी जो एन एच टू ग्रुप की वजह से हो रही थी, अब हम वो रिएक्शंस देखेंगे जो सी ओ ओ एच ग्रुप की वजह से होंगी। तो सबसे पहली रिएक्शन है क्षार के साथ अभिक्रिया।
क्षार के साथ अभिक्रिया। भाई ये वाली रिएक्शन तो आप खुद ही बता सकते हैं, इसमें तो मुझे कुछ बताने की ज़रूरत ही नहीं है। R C H C O O H, ये कोई amino acid है, एन एच टू, मुझे इसकी रिएक्शन करानी है क्षार के साथ। मान लो मैंने क्या ले लिया, एन ए ओ एच ले लिया, और आप जानते हो सी ओ एच ग्रुप की वजह से हो रही है, तो ये कौन सा ग्रुप होता है, अम्लीय वाला, अम्लीय ग्रुप होता है, अम्लीय होता है ये, है ना, अम्ल, ये क्षार, अम्ल और क्षार रिएक्शन करके क्या बनाते हैं भाई, लवण और पानी। तो यहाँ भी क्या बनेगा, लवण बनेगा और पानी बनेगा। हम जानते हैं ये एन ए प्लस है, ये ओ एच माइनस है। ओ एच माइनस क्या करेगा, यहाँ से एच प्लस ले लेगा। जैसे ही एच प्लस लेगा तो एच प्लस अपने इलेक्ट्रॉन छोड़ कर जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, R C H C double bond O O minus, और इसको कौन स्टेबलाइज करेगा, एन ए प्लस। बाहर कौन निकला, एच टू ओ। क्या बन गया भाई ये, और N H two group as it is रहेगा। तो ये क्या बन गया, ये सोडियम सॉल्ट बन गया, सोडियम लवण बना, किसका, अल्फा अमीनो अम्ल का। तो ये क्या है, ये सोडियम सॉल्ट है, किसका, अल्फा amino acid का। किसका है, अल्फा amino acid का सोडियम लवण बन गया, लवण और पानी बन गया। सिंपल सी रिएक्शन थी एसिड बेस रिएक्शन, इसका मतलब सिंपल सी रिएक्शंस करा दी हुई, नोट कीजिए। नेक्स्ट रिएक्शन जो हम देखने वाले हैं वो है, एक रिएक्शन हम कर चुके हैं, नेक्स्ट रिएक्शन करने वाले हैं। नेक्स्ट रिएक्शन जो है वो है पी सी एल फाइव के साथ अभिक्रिया, पी सी एल फाइव के साथ अभिक्रिया। तो जब हम अल्फा अमीनो अम्ल को पी सी एल फाइव के साथ अभिक्रिया कराते हैं, गर्म करते हैं, तो हम लिखेंगे अल्फा अमीनो अम्ल को किसके साथ, पी सी एल फाइव के साथ गर्म करने पर किसका निर्माण होता है, एसिड क्लोराइड। एसिड क्लोराइड कह लो या एसिल क्लोराइड कह लो। तो एसिड क्लोराइड या एसिल क्लोराइड का क्या होता है, निर्माण होता है। बेसिकली ये रिएक्शन क्या है, फॉर्मेशन है, फॉर्मेशन ऑफ एसिड क्लोराइड है, एसिड क्लोराइड का निर्माण होता है भाई। क्या होती है ये रिएक्शन देख लेते हैं। C H N H two, साथ में कौन है, C O O H. Step by step देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर रिएक्शन कराई जाती है किसके साथ, acetic anhydride A C two O के साथ, ए सी टू ओ। और ये रिएक्शन आप पहले भी देख चुके हैं, जहाँ पर हमने amino ग्रुप की रिएक्शंस कराई थी, है ना। एसिटिक एनहाइड्राइड क्या होता है, C S three C double bond O O C double bond O, और ये क्या है, सी एस थ्री। ये रिएक्शन आप पहले भी देख चुके हैं। नाइट्रोजन के पास क्या होता है भाई, लोन पेयर। क्यों कर रहे हैं हम ये रिएक्शन, पहले एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन क्यों कराई जा रही है, इसके पीछे एक रीज़न है कि पी सी एल जो है वो यहाँ भी रिएक्शन देगा और यहाँ भी रिएक्शन देगा, दोनों जगह देगा। और हम नहीं चाहते कि एन एच टू ग्रुप पर क्या हो, कोई रिएक्शन हो। यानी कि अगर किसी ऐसे मॉलिक्यूल को हम ले रहे हैं जिसमें एक से ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप हैं, ठीक है, और हम चाहते हैं कि केवल कोई एक फंक्शनल ग्रुप रिएक्शन में पार्टिसिपेट करे, कोई एक फंक्शनल ग्रुप रिएक्शन में भाग ले, दूसरा ना करे उस रिएक्शन में, जबकि जो रिएजेंट हम यूज़ कर रहे हैं वो ऐसा है कि वो दोनों के साथ रिएक्ट कर सकता है, तो फिर तो बड़ी गड़बड़ हो गई। फिर हम रिएक्शन कैसे कराएंगे, क्योंकि हम तो चाहते हैं कोई केवल एक पार्ट रिएक्ट करे। तो इनको बोला जाता है प्रोटेक्शन रिएक्शन। क्या कहा जाता है? प्रोटेक्शन। अगर हम किसी एक ही ग्रुप पर रिएक्शन कराना चाहते हैं तो बस दूसरे को क्या कर दो, प्रोटेक्ट कर दो, मतलब उसकी रक्षा कर दो। सो ऐसे किस पहले से उसकी रिएक्शन किसी के साथ करा दो कि वो दूसरे के साथ रिएक्ट कर ही ना पाए। प्रोटेक्शन रिएक्शन कई बार देखे होंगे, हम जब कार्बोहाइड्रेट पढ़ रहे थे वहाँ भी हमने देखी थी प्रोटेक्शन होती है, और कभी आप M S C M S C चले जाओगे तो बहुत डिटेल में पढ़ोगे प्रोटेक्शन रिएक्शन। तो ये वाली रिएक्शन हमने amino ग्रुप की रिएक्शन में भी पढ़ी थी, अगर आपने देखी होगी तो यहाँ पर क्या होगा, ये इसका प्रोटेक्शन कर देगा, यानी कि यहाँ पर अटैक करेगा और ये बाहर निकल जाएगा और एन एच ए सी बन जाएगा। याद है ना, एन एच ए सी बना था, तो वही बनेगा यहाँ पर। तो क्या बनेगा, आर सी एच सी, मैं इसे लिखूँ डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ पर क्या है ओ एच, और यहाँ पर क्या है भाई एन एच, और ये क्या बन जाएगा ए सी, है ना, याद है ना एन एच ए सी लिखा था, या फिर ऐसे जोड़ दो सी डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ पर कौन जुड़ेगा सी एच थ्री। इस ग्रुप को क्या बोलते हैं, ए सी ग्रुप बोलते हैं, ए सी, इसलिए ये क्या हो जाता है एन एस एच ई। अब यहाँ पर इसका क्या हो गया, एन नाइट्रोजन जो अमीन ग्रुप था उसका क्या हो गया, प्रोटेक्शन हो गया, ठीक है। अब ये जो ग्रुप है ये भाग नहीं लेगा रिएक्शन में, अब कौन रिएक्शन जो भी होगी वो कहाँ होगी, कार्बोक्सिलिक समूह पर होगी, ठीक है। तो जब हम इसकी रिएक्शन किसके साथ कराएंगे, पी सी एल फाइव के साथ, ठीक है। तो पी सी एल फाइव के साथ रिएक्शन कराते हैं तो क्या होगा, यहाँ से ये जो ओ एच ग्रुप है ये तो बाहर निकल जाता है और इसकी जगह कौन आ जाता है, सी एल आ जाता है। एफ जी टी बोलते हैं इसको, फंक्शनल ग्रुप ट्रांसफॉर्मेशन, यानी कि एक फंक्शनल ग्रुप का दूसरे फंक्शनल ग्रुप में क्या हो जाता है, परिवर्तन हो जाता है। तो क्या होगा, यहाँ ओ एच हट जाएगा, इसकी जगह कौन आ जाएगा, सी एल आ जाएगा। तो ये हो गया भाई R C H N H C double bond O, ये है सी एच थ्री, और यहाँ पर कौन सा था, C double bond O, O H हट गया, उसकी जगह कौन आ गया, सी ओ सी एल आ गया। एसिड क्लोराइड तो बन गया। अब एसिड क्लोराइड तो बन गया, लेकिन ये amino acid तो नहीं है। क्यों नहीं है, क्योंकि ये जो ग्रुप है प्रोटेक्टेड है, हमने इसको क्या कर लिया था, प्रोटेक्ट कर लिया था। लेकिन अब हमारे जो काम था रिएक्शन कराने का पी सी एल फाइव का, वो तो हो चुका है, जो बनना था वो बन चुका है। तो अब हम इसको क्या करना पड़ेगा, डी प्रोटेक्ट कराना पड़ेगा। पहले तो हमने इसकी प्रोटेक्शन रिएक्शन कराई, प्रोटेक्ट करा दिया, लेकिन अब हम चाहते हैं कि ये हमें वापस मिल जाए, तो क्या कराना पड़ेगा, डी प्रोटेक्शन। और डी प्रोटेक्शन कैसे होता है भाई, H plus H two O के साथ, कोई अम्ल ले लो और वाटर ले लो, इसका क्या हो जाएगा, डी प्रोटेक्शन हो जाएगा। डी प्रोटेक्शन हो जाएगा, इसका मतलब ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा R C H C double bond O C L, और यहाँ पर वापस से क्या बन जाएगा, एन एच टू ग्रुप, साथ में बाहर कौन निकलेगा, C S three C O H, aldehyde जो होगा वो बाहर निकल जाएगा। इस तरह से डी प्रोटेक्शन हो जाएगी और ये रिएक्शन कंप्लीट हो जाएगा। और इस तरह से किसका निर्माण हो जाता है, एसिड क्लोराइड का या एसिड क्लोराइड का फॉर्मेशन हो जाता है। क्या मिला हमें एंड में, एसिड क्लोराइड मिल गया। नोट कीजिए भाई जल्दी से।
तो क्या बना है हमारे पास फाइनली? एसिड क्लोराइड का कोई व्युत्पन्न फॉर्म हो जाता है। कभी-कभी चीज़ों को हाँ नोट हो गया, आगे चलते हैं भाई। अगली जो रिएक्शन है वो है एस्टरिफिकेशन। एस्टरिफिकेशन मतलब एस्टरीकरण। एस्टरीकरण रिएक्शन तो बहुत पढ़ी है ना भाई, कार्बोहाइड्रेट में भरपूर पढ़ी है आपने, सेकंड ईयर में भरपूर पढ़ी होंगी, अल्कोहल फिनोल्स के अंदर एस्टरीकरण, ठीक है। तो ये रिएक्शन तो हम भरपूर पढ़ते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा होती हैं। तो एस्टरीकरण में क्या होता है भाई, एस्टरीकरण में क्या होता है, यहाँ पर हमारे पास क्या है, अमीनो अम्ल है, है ना, R C H C O O H है, यहाँ पर क्या है, अमीनो ग्रुप है। और हम जानते हैं, कभी आपने अल्कोहल पढ़े हो तो अल्कोहल में हमने एस्टरीकरण रिएक्शन तो बहुत ज़्यादा कराते हैं, क्योंकि ज़्यादातर अल्कोहल्स में ही होते हैं। कार्बोहाइड्रेट्स में हमने कितनी बार एस्टरीकरण रिएक्शन कराया है, क्यों? क्योंकि उसमें बहुत सारे O H O H O H group होते हैं, अल्कोहलिक ग्रुप, है ना। तो ज़रूरत क्या होती है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप यहाँ है ही, कार्बोक्सिलिक अम्ल है ना, क्या होना चाहिए, केवल अल्कोहल और होना चाहिए आर ओ एच। हम जानते हैं हम जानते हैं कि जो अल्कोहल होते हैं वो माइल्ड एसिड होते हैं ना, उनमें थोड़ा सा हल्का सा क्या होता है, अम्लीय व्यवहार होता है, तो वो H plus त्यागने की प्रवृत्ति रखते हैं। तो यहाँ से OH और यहाँ से H बाहर निकल जाता है और क्या बन जाता है, जो C डबल बॉन्ड तो ऐसे ही रह जाता है, और यहाँ पर क्या बन जाता है, ओ आर बन जाता है। और ये वाला ग्रुप क्या होता है, सी ओ ओ एस्टर ग्रुप। तो किसका निर्माण हो जाता है भाई, एस्टर का निर्माण हो जाता है। ऐसी रिएक्शन हमने पहले बहुत पढ़ चुके हैं। तो एस्टरिफिकेशन में भी क्या होगा, वही रिएक्शन होगी, अल्कोहल के साथ रिएक्शन होगी, लेकिन थोड़ा सा चेंज होता है कि यहाँ पर हम जो अम्ल यूज़ करते हैं, एसिड यूज़ करते हैं, क्योंकि ये एसिड की प्रेजेंस में होती है एस्टरीकरण, नहीं तो बैकवर्ड रिएक्शन में होने लगेंगी ये रिएक्शंस, है ना, तो अम्ल यूज़ करना पड़ता है। तो जहाँ अम्ल यूज़ करते हैं वो H two S O four ना होकर के क्या होता है, ड्राई एच सी एल होता है। क्या होता है, शुष्क एच सी एल होता है। तो बस इतना डिफरेंस है, बाकी तो ये रिएक्शन बिल्कुल वैसे ही है जैसे अब तक हम कराते आए हैं, कितनी बार करा ली, ऐसा लगता है जैसे ऑर्गेनिक में और कोई रिएक्शन है ही नहीं, बस यही बची हुई है। तो ठीक है, तो क्या होने वाली है यहाँ पर, एस्टरीकरण लिख लीजिए भाई। यहाँ पर क्या किसकी ज़रूरत पड़ती है हमें, ड्राई एच सी एल, यानी कि शुष्क एच सी एल की उपस्थिति में अल्कोहल के साथ अभिक्रिया कर किसका निर्माण होता है भाई? एस्टर का निर्माण होता है। ठीक है, क्या बनेगा यहाँ पर? एस्टर बनेगा, यानी रिएक्शन कुछ ऐसी होगी, कोई amino एसिड होगा C O H N H two, ठीक है, किसकी उपस्थिति में होगी रिएक्शन? यहाँ पर लिखूं किसके साथ रिएक्शन होगी, किसी अल्कोहल के साथ। मान लो मैंने क्या ले लिया, C two H five O H ले लिया यहाँ पर, इथाइल अल्कोहल। किसकी प्रेजेंस में होगी? ड्राई एच सी एल की प्रेजेंस में होगी रिएक्शन। ठीक है, फाइनली हमको क्या मिलेगा, हमको मिलेगा R C H N H three positive, ammonium लवण मिलेगा इसका। पॉजिटिव होगा तो इसको कौन स्टेबलाइज कर रहा होगा, सी एल माइनस, और साथ में कौन बनेगा, C double bond O O C two H five, ये मिलेगा। इसकी रिएक्शन हम आगे कराएंगे ए जी ओ एच के साथ, सिल्वर हाइड्रोक्साइड के साथ, और हमको फाइनली मिल जाएगा R C H C O O C two H five, और यहाँ पर मिल जाएगा एन एच टू। ठीक है, एस्टर वाला पार्ट फॉर्म हो जाएगा। रिएक्शन उतारिए, फिर मैकेनिज्म देखते हैं क्या होता है भैया। मैकेनिज्म वैसे आप सभी जानते ही हैं, वही मैकेनिज्म होने वाला है। चाहे तो खुद से भी कर सकते हैं इसका मैकेनिज्म, करेंगे नहीं तो सीखेंगे कैसे? तो किया कीजिए, गलतियां करेंगे तभी तो सीखेंगे आप। अगर हर चीज़ के लिए टीचर पर डिपेंड रहेंगे कि टीचर कराएगा टीचर कराएगा, तो आप क्या करोगे? तो तुम तो कभी ज़िंदगी में आगे बढ़ ही नहीं पाओगे। तुम्हारा हर काम मम्मी पापा कर देंगे तो फिर तुम तो कभी कोई काम सीख ही नहीं पाओगे, है ना। और सीख नहीं पाओगे तो ज़िंदगी में कुछ कर भी नहीं पाओगे आगे। तो जब तक तुम लोग अपने हाथ पैर नहीं चलाओगे तब तक आगे कुछ भी नहीं होने वाला है। नोट कर लिया भाई? इसलिए रट्टू तोते मत बनो, कुछ करो लाइफ में, कुछ करो, वरना रट्टू तोते बन के रह जाओगे। सिर्फ एग्ज़ाम पास करने के लिए पढ़ना है और बाकी आपको कोई मतलब नहीं है, तो फिर तुम्हारा ज़िंदगी में कुछ नहीं हो सकता भाई। ठीक है, कैसे होगी रिएक्शन हम देख लेते हैं, मैकेनिज्म देख लेते हैं भाई। हमारे पास क्या है, R C H C double bond O O H है, साथ में हमारे पास क्या है, एन एच टू है। रिएक्शन किसकी उपस्थिति में हो रही है भाई, ड्राई एच सी एल, और एच सी एल क्या होता है, अम्ल, और एन एच टू ग्रुप है, अम्ल है। ये रिएक्शन हम एन एच टू ग्रुप में भी देख सकते हैं, है ना। क्या होगा, यहाँ पर लोन पेयर होते हैं और अम्ल के पास क्या होता है, एच प्लस, तो ये क्या कर लेगा, एच प्लस ले लेगा। तो सबसे पहले तो अमोनियम सॉल्ट बना लेता है ये, सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर रहेगा ओ एच, और ये क्या बना लेगा, एन एच थ्री। जैसे ही चार बॉन्ड बनाएगा पॉजिटिव चार्ज, इसको कौन स्टेबलाइज करेगा, सी एल माइनस, इसको क्या करेगा, स्टेबलाइज करेगा, है ना। तो सी एल माइनस स्टेबलाइज करेगा। अब ये रिएक्शन किसके ऊपर, किसके साथ होगी, अल्कोहल के साथ। तो हमने क्या लिया हुआ है यहाँ पर भाई, हमने लिया हुआ है सी टू H five O H लिया हुआ है। ठीक है, हम जानते हैं अल्कोहल में थोड़ा सा क्या होता है, एसिडिक बिहेवियर होता है। ये क्या करते हैं, H प्लस त्यागने की प्रवृत्ति रखते हैं, है ना, इसीलिए तो एस्टरीफिकेशन की रिएक्शन होती है, क्योंकि अम्लीय प्रवृत्ति रखते हैं। अगर नहीं रखते तो एस्टरीफिकेशन कभी होता ही नहीं। तो यहाँ से कौन भाई, ओ OH और यहाँ से H, यानी कौन बाहर निकलेगा, एच टू ओ भाई साहब बाहर निकल जाएंगे, यहाँ से ओ OH और यहाँ से H, और ये ऑक्सीजन जाकर इस कार्बन से जुड़ जाएगा। तो ये बन जाएगा R C H C double bond O O C two H five, ये बन गया भाई। और यहाँ पर कौन जुड़ा हुआ है, यहाँ पर अभी भी एन एच थ्री प्लस और सी एल माइनस जुड़ा हुआ है। अब हम इसकी रिएक्शन किसके साथ करा देंगे, ए जी ओ एच के साथ, सिल्वर हाइड्रोक्साइड के साथ। ठीक है, A G O H silver hydroxide. तो जैसे ही हम सिल्वर हाइड्रोक्साइड लेंगे, हमको पता है इसमें एक तो ए जी प्लस पार्ट होगा और एक क्या होगा, ओ एच माइनस पार्ट होगा। जो ए जी प्लस है यहाँ सी एल माइनस के साथ रिएक्ट करेगा और क्या बनाएगा, ए जी सी एल। तो A G plus C L minus के साथ रिएक्ट करके क्या बना लेगा, ए जी सी एल। एक तो ए जी सी एल बाहर निकल जाएगा, दूसरा क्या है, ओ एच माइनस, यहाँ पर क्या है, एच प्लस, तो ओ एच माइनस यहाँ से एच प्लस ले लेगा और एच प्लस ले लेगा तो क्या बना लेगा, H two O, H two O भी बाहर, और ये किस में चेंज हो जाएगा, ये चेंज हो जाएगा R C H C double one O O C two H five, और यहाँ पर कौन बन जाएगा, एन एच टू। तो ये बन जाएगा आपका एस्टर डेरिवेटिव बन जाएगा इस तरीके से। ठीक है, नोट कीजिए जल्दी से भाई, नोट कीजिए, देखते हैं अगली रिएक्शन। तो अगली जो रिएक्शन है वो है डी कार्बोक्सिलेशन, जिसको बोलते हैं डी कार्बोक्सिलीकरण अभिक्रियाएं। तो डी कार्बोक्सिलीकरण अभिक्रियाएं, डी कार्बोक्सिलीकरण का मतलब बहुत बार पढ़ी होंगी ऐसी रिएक्शंस। डीकार्बोक्सिलेशन में क्या होता है, सी ओ टू गैस बाहर निकल जाती है, है ना, सी ओ एच ग्रुप है उसमें से सी ओ टू गैस बाहर निकल जाती है। इसी को सी ओ टू गैस को बाहर निकलना ही हम क्या बोलते हैं, डीकार्बोक्सिलीकरण, यानी कार्बोक्सिलिक ग्रुप जो है वो बाहर निकल गया, सी ओ टू गैस बाहर निकल गई, बचा ही क्या। ठीक है, तो कैसे होती है ये, इसको कराने के दो तरीके हैं। पहला कि हम अमीनो अम्ल का आसवन करा दें, शुष्क आसवन, यानी कि पानी की अनुपस्थिति में उसको गर्म करें, आसवन करें उसका, तो सी ओ टू गैस जो होगी वो अपने आप बाहर निकल जाएगी। और दूसरा है कि हम उसकी रिएक्शन करा दें बेरियम हाइड्रोक्साइड के साथ। किसके साथ, बेरियम हाइड्रोक्साइड के साथ। तो हम यहाँ लिख सकेंगे, लिख सकते हैं, लिख सकेंगे क्या, लिख सकते हैं कि क्या कराने पर, या तो इसका शुष्क आसवन कराओ या फिर शुष्क आसवन कराने पर कराने पर या फिर बेरियम हाइड्रोक्साइड के साथ गर्म करने पर, गर्म करने पर क्या हो जाता है, डीकार्बोक्सिलेशन हो जाता है ना, जिसको हिंदी में बोलते हैं विकार्बोक्सिलीकरण, डी नहीं वी कराने पर वी कार्बोक्सिलीकरण हो जाता है। ठीक है, यानी कि यहाँ पर क्या होगा भाई, यहाँ पर ये होगा कि हमारे पास क्या होंगे, आर सी एच होगा, ठीक है, इससे जुड़ा होगा सी ओ ओ एच ग्रुप जुड़ा होगा, यहाँ पर कौन सा ग्रुप होगा, एन एच टू। दो तरीके हैं इसको कराने के, एक तो मैं इसकी रिएक्शन करा दूँ शुष्क आसवन करा के, क्या करा दूँ, सिर्फ शुष्क आसवन कराऊँ, और दूसरा इसकी रिएक्शन किसके साथ कराऊँ, बेरियम हाइड्रोक्साइड के साथ कराऊँ, और दोनों ही केस में क्या बाहर निकलना है, सी ओ टू गैस को बाहर निकलना है। जब मैं इसको बेरियम हाइड्रोक्साइड के साथ गर्म करूंगी तो यहाँ से कौन बाहर निकलेगा भाई, यहाँ से ये है तो यहाँ से तो C O two minus C O two निकलेगा, कौन निकलेगा, सी ओ टू। ठीक है, यहाँ पर बी ए, यहाँ पर दो ऑक्सीजन और दो हाइड्रोजन है, है ना, दो ऑक्सीजन है और दो हाइड्रोजन है, तो यहाँ से एक तो एच टू ओ बाहर निकलेगा, H two O, H two O में कौन यूज़ हो गए, दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन यूज़ हो गए, अभी एक ऑक्सीजन बचा हुआ है तो बेरियम बी ए ओ बचेगा, यहाँ पर क्या बचेगा, बी ए ओ बचेगा, क्योंकि मैं बेरियम हाइड्रोक्साइड को ऐसे भी लिख सकती हूँ ना, एक और तरीका है इनको लिखने का, B A O dot H two O. तो चाहे मैं बेरियम हाइड्रोक्साइड को ऐसे लिखूँ या ऐसे लिखूँ, दोनों ही फॉर्म करेक्ट है। कभी आपने ऐसे लिखना सीखा नहीं होगा, है ना, हाँ, लेकिन आगे कभी अगर आप पढ़ोगे सॉल्वेंट वाला चैप्टर पढ़ोगे या पढ़ा होगा आप लोगों ने या नहीं भी पढ़ा हो, तो आगे कभी लाइफ में M S C B M S C करोगे, सॉल्वेंट चैप्टर पढ़ोगे तो वहाँ देखोगे कि जो हाइड्रोक्साइड्स होते हैं उनको ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो एक तो एच टू ओ का मॉलिक्यूल है, एच टू तो बाहर निकल जाएगा, बचेगा क्या, बी ए ओ। यहाँ से कौन निकलेगा, सी ओ, सी ओ टू। तो सी बेरियम और सी ओ और एक और ओ मिलकर क्या बना लेंगे, बेरियम कार्बोनेट बना लेंगे। और साथ में क्या बनेगा, ये बनेगा आर सी एच टू। ये क्या होगा, यहाँ से सी ओ टू गैस बाहर निकलेगी ना, ये बॉन्ड यहाँ आएगा, ये ऊपर गया नीचे गया और ये यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, तो यहाँ से एच प्लस निकलेगा, यहाँ माइनस, तो ये दोनों तो बॉन्ड बना लेंगे सी एच टू। साथ में कौन बचा हुआ है यहाँ पर, एन एच टू ग्रुप इससे बचा हुआ है, और जो एन एच टू ग्रुप लगा होता है, एल्काइल चेन है, एन एच टू ग्रुप है, कौन सा अमीन बन गया, वन डिग्री अमीन बन गया। क्या बन गया भाई, ये अमीन ही तो बन गया, कौन सा अमीन है, वन डिग्री अमीन है। साथ में कौन बाहर निकलेगा, बेरियम कार्बोनेट। क्या बाहर निकला, B A C O three, barium carbonate. C दो ऑक्सीजन यहाँ है, एक ऑक्सीजन यहाँ है और बेरियम, तो बेरियम कार्बोनेट बाहर निकल गया, ये हुआ। लेकिन अगर केवल हम शुष्क आसवन करेंगे, शुष्क आसवन करेंगे, किसी के साथ रिएक्ट नहीं करा रहे, तो यहाँ से केवल कौन बाहर निकलेगी, केवल सी ओ टू गैस बाहर निकलेगी। कौन बाहर निकलेगी, सी ओ टू गैस बाहर निकलेगी, बाकी एज it is रह जाएगा आर सी एच टू, और यहाँ पर कौन रह जाएगा, एन एच टू। ये भी क्या है भाई, वन डिग्री अमीन है। यानी कि जब डिकार्बोक्सिलेशन की रिएक्शन होती है, डिकार्बोक्सिलेशन होता है, तो किसका फॉर्मेशन होता है, वन डिग्री अमीन का फॉर्मेशन होता है। नोट कीजिए भाई जल्दी से।
नोट कीजिए जल्दी से, नोट कर लीजिए। जो अगली रिएक्शन हम इसकी कराने वाले हैं वो है अपचयन, अपचयन रिडक्शन, ठीक है। किसके साथ कराएंगे? जैसे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ। ये हमारे पास है R C H C O O H और नीचे क्या है एन एच टू ग्रुप। तो अपचयन किसका होगा? एन एच टू ग्रुप का तो होगा नहीं, एमीन ग्रुप तो ऑलरेडी अपचयित है ना, तो किसका होगा? सी ओ ओ एच। अगर आपने कभी अल्कोहल वाला चैप्टर पढ़ा हो तो आपको पता होना चाहिए, जब हम अल्कोहल का ऑक्सीकरण कराते हैं तो क्या बनते हैं? एल्डिहाइड बनते हैं, ठीक है। और एल्डिहाइड का और आगे ऑक्सीकरण कराएंगे तो कौन बनते हैं? कार्बोक्सिलिक, कार्बोक्सिलिक एसिड बनते हैं, है ना। अल्कोहल के ऑक्सीकरण कराते हैं तो एल्डिहाइड बनते हैं और एल्डिहाइड का ऑक्सीकरण कराएंगे तो कार्बोक्सिलिक अम्ल। बहुत से रिएजेंट ऐसे भी हैं जो डायरेक्ट अल्कोहल को किस में चेंज कर देते हैं? कार्बोक्सिलिक अम्ल में, है ना। तो ऐसे कौन से रिएजेंट होंगे जो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होंगे, जो बहुत ज़्यादा प्रबल ऑक्सीकारक होंगे, वो इसको डायरेक्ट कार्बोक्सिलिक अम्ल में चेंज कर देंगे। जब कार्बोक्सिलिक अम्ल में ऑक्सीकरण कर सकते हैं तो कार्बोक्सिलिक अम्ल का रिडक्शन भी तो हो सकता है, अपचयन भी तो हो सकता है भाई इसका। कार्बोक्सिलिक अम्ल का अपचयन भी हो सकता है, किसमें, किसमें होगा? अल्कोहल में, क्योंकि बने किससे थे? अल्कोहल के ऑक्सीकरण से। तो यानी कि यहाँ पर किसका अपचयन होगा? कार्बोक्सिलिक ग्रुप का। किसमें होगा? अल्कोहल में होगा। किसमें होगा भाई? अल्कोहल में अपचयन होगा। और कैसे होगा? <coughs> जब हम इसकी किसी अपचायक जैसे लिथियम <coughs> एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ अभिक्रिया कराएंगे, ये क्या है? एक रिड्यूसिंग एजेंट है, वो भी कैसा? स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है। तो ये क्या कर देगा? ये जो सी ओ एच ग्रुप को इसको किस में चेंज कर देगा? अल्कोहल में चेंज कर देगा, है ना। ये कहाँ क्या देता है? हाइड्राइड ट्रांसफर करता है ना, एल आई प्लस, ये एच माइनस होता है, तो यहाँ से कौन निकलता है? एच माइनस ही तो ट्रांसफर करता है, और एच माइनस इसको किस में चेंज कर देगा? एच माइनस इसको किस में चेंज कर देगा? अल्कोहल में। तो ये हो जाएगा आर सी एच, यहाँ पर बन जाएगा ये C H two O H alcohol बन गया, और यहाँ पर जुड़ा हुआ है एन एच टू। तो इस तरह से इसका क्या हो जाएगा? अपचयन हो जाएगा, रिडक्शन हो जाएगा, और क्या बन गया? अल्कोहल बन गया, जिसमें एक अमीनो ग्रुप जुड़ा हुआ है, तो इनको बोलते हैं अमीनो अल्कोहल, ठीक है। नोट कीजिए जल्दी से। वीडियो नोट। अब तक हमने जो रिएक्शंस देखी हैं वो किसकी वजह से देखी हैं? अमीनो अलग अलग ग्रुप की वजह से देखी हैं। अमीनो एसिड में दो तरह के ग्रुप थे, एक तो एन एच टू ग्रुप था, एक था सी ओ एच ग्रुप, है ना। अब तक हमने जो रिएक्शंस देखी हैं वो या तो एन एच टू ग्रुप की वजह से देखी हैं या सी ओ एच ग्रुप की वजह से देखी हैं। बहुत सी रिएक्शन ऐसी होती हैं जिनमें एन एच टू और सी ओ ओ एच ग्रुप दोनों एक साथ भाग लेते हैं, दोनों एक साथ भाग लेते हैं। तो दोनों एक साथ भी भाग तो ले सकते हैं, जब एक साथ मौजूद हैं तो एक साथ भाग क्यों नहीं ले सकते। तो अब हम रिएक्शन देखने वाले हैं किसके कारण?
दोनों समूहों के कारण अभिक्रियाएं। तो यहाँ हम लिखेंगे, यहाँ हम लिखेंगे अल्फा अमीनो अम्ल की सी ओ ओ एच तथा एन एच टू समूहों के कारण अभिक्रियाएं। अब दोनों ग्रुप की वजह से देखेंगे कौन सी रिएक्शंस होती हैं जो दोनों ग्रुप की वजह से amino acids प्रदर्शित करते हैं। एक्चुअली ये दोनों ग्रुप केवल तभी पार्टिसिपेट करते हैं एक साथ जब हम गर्म करते हैं, हीट का यानी टेम्परेचर का इफेक्ट आता है। तो हम ये भी कह सकते हैं कि एक्चुअल में ये दोनों की रिएक्शन नहीं है, ये क्या है, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर है ऑन amino acids, यानी कि amino acids पर टेम्परेचर का क्या इफेक्ट पड़ता है उसको हम बताते हैं इन रिएक्शंस के थ्रू, जिसमें दोनों ही ग्रुप जो होंगे वो पार्टिसिपेट करेंगे। तो ये क्या है, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर है, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, ठीक है। अब होता क्या है, क्योंकि जस्ट because हमने इस पूरे चैप्टर में केवल क्या पढ़े हैं, अल्फा अमीनो अम्ल पढ़े हैं। अमीनो अम्ल तो और भी होते हैं, क्लासिफिकेशन में बताया था कई तरह के होते हैं, अल्फा होते हैं, बीटा होते हैं, गामा होते हैं, डेल्टा हो सकते हैं, ठीक है, इस तरह के ढेर सारे amino acids होते हैं। और ये हम क्या पढ़ने वाले हैं, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर पढ़ने वाले हैं। और टेम्परेचर का इफेक्ट जब एमिनो एसिड टाइप की अलग-अलग टाइप के होते हैं, कोई अल्फा है, कोई बीटा है, कोई गामा है, तो उन पर टेम्परेचर का इफेक्ट भी क्या होगा, अलग-अलग प्रकार से होगा। और जब टेम्परेचर का इफेक्ट होता है तो दोनों ही ग्रुप भाग लेते हैं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि एक्चुअल में ये जो पढ़ने वाले हम रिएक्शन वो क्या है, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर है अमीनो अम्लों पर। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि अमीनो अम्ल, अल्फा नहीं लिखेंगे, सभी अमीनो अम्ल पर देखेंगे, अल्फा पर क्या होता है, बीटा पर क्या होता है, गामा पर क्या होता है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि अमीनो अम्लों पर ताप का प्रभाव, एक्चुअल में हमें यहाँ क्या पढ़ना है, अमीनो अम्लों पर टेम्परेचर का इफेक्ट पढ़ना है कि क्या होता है। तो आज देखा गया है कि जो अलग-अलग तरह के amino acids होते हैं वो टेम्परेचर पर अलग-अलग तरह के रिएक्शंस देते हैं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि विभिन्न प्रकार के अमीनो अम्ल अलग-अलग ताप पर अलग-अलग प्रकार की अलग-अलग प्रकार की अभिक्रियाएं देते हैं, अभिक्रियाएं देते हैं। जैसे for example, for example, example लें, अल्फा अमीनो अम्ल की बात करें जो हम अब तक पढ़ते आ रहे थे, ठीक है। तो अगर हम अल्फा अमीनो अम्ल को गर्म करेंगे, अल्फा amino acids को गर्म करेंगे तो क्या बनता है भाई, तो यहाँ पर जो बनता है जब अल्फा अमीनो एसिड को गर्म करते हैं तो एनहाइड्राइड बनता है। क्या बनता है, चक्रीय एनहाइड्राइड जैसा कुछ बनता है, जिसको आप पहले भी देख चुके हैं रिएक्शंस में। जब आप बनाएंगे तो आपको देखते ही पहचान में आ जाएगा, अरे ये तो हमने देखा है।
ठीक है, तो हम यहाँ लिखेंगे अल्फा amino acid गर्म करने पर, गर्म, गर्म करने पर क्या बनाते हैं? चक्रीय एनहाइड्राइड डाई कीटो, ठीक है, क्या बनेंगे? चक्रीय एनहाइड्राइड डाई कीटो और पिपरेजीन। चक्रीय एनहाइड्राइड डाई कीटो पिपरेजीन, जिसको शॉर्ट में अगर मैं बोलूँ तो आप पहचान जाओगे, हाइडेंटोइन, है ना। क्या बनेगा भाई? हाइडेंटोइन, याद आ गया ना? हाइडेंटोइन संश्लेषण किया था, उसमें एक चक्रीय मॉलिक्यूल यूज़ किया था जिसका नाम था हाइडेंटोइन। तो ये वही है, हाइडेंटोइन का पूरा नाम क्या है? चक्रीय एनहाइड्राइड डाई कीटो पिपरेजीन, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं शॉर्ट में हाइड्रे हाइडेंटोइन बनता है। क्या होता है? बनता है। कैसे होगी भाई ये रिएक्शन, कैसे होगी? मान लो कोई सा भी amino acid ले लो, कोई सा भी, मतलब ग्लाइसिन, एलानिन, वैलिन, जो भी तुम्हारा मन हो, मैं अपने मन से ले लेती हूँ भाई, ग्लाइसिन को ले लेती हूँ। किसको ले लिया? ग्लाइसिन। और ग्लाइसिन क्या होता है? ग्लाइसिन में दोनों हाइड्रोजन होते हैं, याद है ना स्ट्रक्चर लिखवाए थे। और एक क्या होता है भाई? एन एच टू ग्रुप होता है। तो मैं ऐसे लिखूँ ग्लाइसिन को एक्चुअल में इस तरीके से लिखती हूँ, C double bond O O H, ठीक है, और मैं ऐसे लिखती हूँ एन एच, ठीक है, ये है। दूसरा ग्लाइसिन का मॉलिक्यूल ले लेते हैं भाई, ऐसे लिख दो सी एच टू, ऐसे लिखूँ सी एच टू, ठीक है, सी डबल बॉन्ड ओ, या सी डबल बॉन्ड ओ नहीं, यहाँ लिखेंगे एन, और एक एच तो इससे जुड़ा हुआ ही है, एन एच, और एक एच को मैं ऐसे लिख देती हूँ, ठीक है। और इससे दूसरा कौन जुड़ा हुआ है? दूसरा जुड़ा हुआ है C double bond O, C double bond O, O H, ये जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब मुझे इसे क्या करना है? गर्म करना है, हीट करूंगी। कौन सा amino acid है भाई ये? ग्लाइसिन है। कौन सा अल्फा amino acid है? ग्लाइसिन। दोनों ही मॉलिक्यूल्स किसके हैं? ग्लाइसिन के मॉलिक्यूल्स हैं दोनों ही। तो जैसे ही मैं इनको गर्म करूंगी, हीट करूंगी, तो क्या होगा यहाँ पर? इसका ओ OH, इसका एच, क्या बना लेंगे? एच टू ओ, ठीक है। इसका एच और इसका ओ OH, क्या बना लेंगे? एच टू ओ। तो कितने मॉलिक्यूल बाहर निकलेंगे एच टू ओ के? टू मॉलिक्यूल बाहर निकलेंगे एच टू ओ के, और ये आपस में क्या हो जाएंगे? जुड़ जाएंगे। ये कार्बन किससे जुड़ जाएगा? नाइट्रोजन से। ये नाइट्रोजन किससे जुड़ जाएगा? कार्बन से। तो क्या बनेगा भाई ये? कुछ ऐसा बन जाएगा, सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर ये जुड़ा हुआ है एन एच, ये किससे जुड़ा हुआ है? सी एच टू, ये किससे जुड़ा हुआ है भाई? एन एच, ये किससे जुड़ा हुआ है? सी डबल बॉन्ड ओ, और ये किससे जुड़ा हुआ है? सी ओ से, है ना। और यही मॉलिक्यूल तो बना था, ऐसे ही कुछ मॉलिक्यूल तो बनाया था हमने, किसमें बनाया था? हाइडेंटोइन में, यही तो था हाइडेंटोइन। तो ये क्या बन गया भाई? यही तो है हमारा हाइडेंटोइन, क्या है ये? हाइडेंटोइन है। और इसी को क्या बोलते हैं? एनहाइड्राइड डाइकीटोपिप्रेजिन। यानी कि जितने भी हमारे अल्फा amino acid हैं उनको हीट करेंगे तो वो आपस में क्या बना लेते हैं? आपस में कंडेंस हो जाते हैं। कंडेंस क्यों? क्योंकि वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकल रहा है तो इसको कंडेंसेशन ही तो बोलते हैं, तो हो जाते हैं। ठीक है, ये तो अल्फा amino acid पर इफेक्ट है। अगर बीटा amino एसिड को गर्म करेंगे तो क्या बनेगा? अगर हमारे पास बीटा amino एसिड हो तो बीटा amino एसिड क्या करेंगे भाई, कैसा इफेक्ट करेंगे? तो यहाँ पर होता है बीटा amino एसिड को गर्म करने पर, जैसे ही हम बीटा amino एसिड को गर्म करते हैं, जैसे यहाँ पानी निकला है वैसे ही वहाँ भी पानी निकला है, लेकिन यहाँ पर तो चक्रीय संरचना बनी है, लेकिन जो बीटा एसिड को गर्म करते हैं तो चक्रीय संरचना नहीं बनती, वहाँ पर चक्रीय संरचना नहीं बनती, बल्कि क्या बनता है, बल्कि बनता है वहाँ पर असंतृप्त, असंतृप्त अम्ल बनता है। असंतृप्त अम्ल कह लो या असंतृप्त कार्बोक्सिलिक अम्ल बनते हैं। क्या बनते हैं? असंतृप्त अम्ल या कार्बोक्सिलिक अम्ल बनते हैं। बीटा amino एसिड क्या होते हैं? अल्फा क्या होते हैं? अल्फा तो वो होते हैं जिनमें एक ही कार्बन पर सी ओ एच ग्रुप लगाओ, एन एच टू ग्रुप लगाओ, है ना। इसके ये अल्फा पोजीशन ही तो है, अल्फा पोजीशन पर ही कौन लगा हुआ है? N H two group, C O H group. Beta कौन होते हैं? जब याद है ना शुरुआत में आप लोग को लिखाए थे अल्फा और बीटा amino एसिड, तो यहाँ पर क्या होंगे? यहाँ पर ऐसा लिख दूं मैं C H two, C H two और यहाँ पर जुड़ा हुआ है, यहाँ सी एच लिखें, मैं ऐसे लिखूँ सी एच टू ही होगा, लेकिन एक एच को ऐसे लिख दिया सी एच टू, और यहाँ पर कौन होगा? C O O H, alpha carbon, और ये वाला कार्बन कौन सा होगा? बीटा, और बीटा कार्बन है तो बीटा कार्बन पर कौन लगा होगा? एन एच टू लगा होगा। कौन लगा होगा भाई बीटा कार्बन पर? एन एच टू लगा होगा, है ना। तो अब यहाँ पर क्या होगा भाई, यहाँ पर क्या होता है, जैसे ही मैं इसको हीट करूँगी, जैसे ही मैं इसको हीट करूँगी तो यहाँ से क्या होगा, जैसे ही मैं इसको हीट करूँगी तो आप देख सकते हो, या मैं ऐसे लिखूँ तो ज़्यादा अच्छे से दिखेगा, ठीक है। जैसे ही इसको हीट करूँगी, यहाँ से एक H और यहाँ से एक H, यानी एच टू गैस, कौन सी गैस बाहर निकलेगी? एच टू बाहर निकल जाएगी। एच टू बाहर निकल जाएगी तो होगा क्या, होगा क्या यहाँ पर कि यहाँ से तो sorry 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 थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, एच एन एच टू, वही मैं देख रही थी एच टू निकलेगी या कुछ और निकलेगा, गड़बड़ कैसे हो रही है। ये है सी एच टू को हमने ऐसे लिखा हुआ है, यहाँ पर कौन है? एन एच टू, यहाँ पर कौन है? एच। जैसे ही हम इसे गर्म करेंगे, जैसे ही हम इसे गर्म करेंगे, यहाँ से एन एच टू और यहाँ से एच, तीनों मिलकर क्या बना लेंगे? एन एच थ्री। क्या बना लेंगे? N H three. N H three जो है वो बाहर निकल जाएगा, तीनों मिलकर क्या बना लेंगे? एन एच थ्री। जब नाइट्रोजन निकलेगा यहाँ से, नाइट्रोजन तो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है, विद्युत ऋणात्मक, और निकलेगा तो अपने इलेक्ट्रॉनों को लेकर निकलेगा, और अपने इलेक्ट्रॉनों को लेकर निकलेगा तो इस कार्बन पर कैसा चार्ज आएगा? पॉजिटिव चार्ज। कैसा चार्ज आएगा? पॉजिटिव। और H जो है वो अपने इलेक्ट्रॉनों को छोड़कर निकलेगा, और छोड़कर निकलेगा तो इस कार्बन पर कैसा चार्ज आएगा? नेगेटिव। और नेगेटिव पॉजिटिव क्या कर लेंगे? बॉन्ड बना लेंगे। तो ये बन जाएगा कुछ ऐसा, C H two double bond C H C O O एच, ये बन जाएगा। ठीक है, क्या बन गया? अनसेचुरेटेड कार्बोक्सिलिक अम्ल है ना, तो इसको बोलते हैं एक्रोलिक, एक्रिलिक एसिड। पढ़ा होगा, एक्राइलिक एसिड बोलते हैं इसे। कार्बोक्सिलिक अम्ल जब पढ़े होंगे तो एक्राइलिक एसिड बनता है। क्या बनता है? एक्राइलिक एसिड बनता है। और कौन सी गैस बाहर निकलती है? एन एच थ्री गैस। ठीक है, तो इसका मतलब जब अल्फा अमीनो अम्ल को गर्म किया था तो कंडेंसेशन टाइप का कुछ रिएक्शन हुआ था, एच टू ओ बाहर निकली और साइक्लिक, साइक्लिक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन हुआ। लेकिन जब बीटा amino acid को गर्म करते हैं तो यहाँ पर साइक्लिक स्ट्रक्चर नहीं बनता, बल्कि क्या बनता है? असंतृप्त अम्ल का निर्माण होता है। यानी दोनों अलग-अलग तरह की रिएक्शन दे रहे हैं टेम्परेचर पर, है ना। जब इसको हीट किया तो अलग तरह की रिएक्शन हो रही है, जब इसको हीट किया तो अलग तरह की हो रही है। तो ऐसे ही गामा को हीट करेंगे तो वहाँ भी क्या होगी? अलग तरह की रिएक्शन होगी। तो वहाँ क्या होती है देख लेते हैं। तो यहाँ लिखेंगे गामा अमीनो अम्ल को, अगर गामा अमीनो अम्ल होंगे तो क्या होगा? तो गामा अमीनो अम्ल को गर्म करने पर, गर्म करने पर यहाँ पर चक्रीय संरचना बनती है, लेकिन वो नहीं बनती जो अल्फा अमीनो में बनी थी। अल्फा अमीनो अम्ल में क्या बना था? हाइडेंटोइन बना था। यहाँ भी हम इसको अगर गर्म करेंगे तो यहाँ भी चक्रीय संरचना बनेगी, लेकिन हाइडेंटोइन नहीं बनेगा। क्या बनता है? लैक्टम बनता है यहाँ पर। तो गामा amino acid को गर्म करने पर क्या बनता है? लैक्टम का निर्माण होता है। आप बहुत से अच्छे बोलेंगे लैक्टम क्या होता है, अभी बताएंगे भाई, अभी तो रुको थोड़ा भाई, पहले देखते हैं गामा अमीनो अम्ल क्या होंगे। ये कार्बन है, इससे जुड़ा हुआ है सी ओ ओ एच, या मैं इसको ऐसे लिखूं सी डबल बॉन्ड ओ, ये है ओ एच। ठीक है, इससे ये जुड़ा होगा किससे? किसी अल्फा कार्बन से। ये जुड़ा होगा किसी बीटा कार्बन से, ये जुड़ा होगा किसी गामा कार्बन से, है ना। अल्फा बीटा गामा ऐसे होना चाहिए। सॉरी, एक कार्बन एक्स्ट्रा हो गया, ये हो गया अल्फा, ये बीटा और ये हो गया गामा, एक एक्स्ट्रा बन गया। अल्फा बीटा और गामा। और गामा पर कौन लगा होगा भाई? गामा पर लगा होगा एन एच टू ग्रुप। कौन सा ग्रुप लगा होगा? एन एच टू ग्रुप। ठीक है, तो ये है हमारा गामा amino acid. क्या है ये हमारा एक गामा amino acid. और बाकी तो आप समझ ही गए होंगे यहाँ क्या होगा। इसको मैंने ऐसे लिखा है, इसको ओरिएंटेशन को देख के ही समझ गए होंगे क्या होगा। तो ये है हमारा एक गामा amino acid. जैसे ही हम इसको हीट करते हैं, इसका H और इसका OH मिलकर क्या बना लेते हैं? पानी बाहर निकाल लेते हैं और ये आपस में जुड़ जाते हैं। और आपस में जुड़ेंगे तो मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ C H two, C H two, C H two, यहाँ पर भी कार्बन की वैलेंसी पूरी करो, सी एच टू, यहाँ पर क्या है एन एच, और ये किससे जुड़ा हुआ है? सी डबल बॉन्ड ओ से।
इनको बोलते हैं लैक्टम। क्या है? लैक्टम। लैक्टम क्या होते हैं? अगर मैं यहाँ एन ना लगाकर यहाँ पर कौन सा ग्रुप लगा दूँ, ओ ग्रुप लगा दूँ, तो सी ओ ओ ग्रुप कौन सा होता है? एस्टर वाला होता है ना, एस्टर। और जो चक्रीय एस्टर होते हैं, साइक्लिक एस्टर, उनको हम क्या कहते हैं? लैक्टोन। उनका नाम क्या देते हैं हम? लैक्टोन। अगर ऑक्सीजन होता तो, तो एस्टर होता, और साइक्लिक एस्टर को क्या बोलते हैं? लैक्टोन बोलते हैं। लेकिन यहाँ एस्टर नहीं है, यहाँ पर कौन सा ग्रुप लगा हुआ है? एन एच। और अगर इस ग्रुप को मिलाऊं तो ये कौन सा ग्रुप बन गया? एमाइड बन गया ना। कौन सा ग्रुप है? एमाइड। तो ये क्या है? एमाइड है। लेकिन कैसे एमाइड है? चक्रीय एमाइड है। तो जिस तरह से चक्रीय एस्टर को लैक्टोन बोलते हैं, उसी तरह से चक्रीय एमाइड को क्या कहते हैं भाई? लैक्टम कहते हैं। क्या कहते हैं? लैक्टम। तो हमने देखा कि amino acids जो हैं उनके दोनों ग्रुप सी ओ ओ एच और एन एच टू ग्रुप दोनों भाग ले रहे हैं, लेकिन ये कब भाग लेते हैं? ये टेम्परेचर के, टेम्परेचर जब हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं, यानी कि इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर देखते हैं, तब जाकर हमको दिखते हैं। और हमने देखा जब हमने इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर लगाया तो देखा अलग-अलग तरह के amino acids अलग-अलग तरह का व्यवहार प्रदर्शित करते हैं। जैसे अल्फा amino एसिड गर्म करने पर क्या दे रहे थे? हाइडेंटोइन दे रहे थे। बीटा amino acids को गर्म किया तो अनसैचुरेटेड एसिड मिल रहा था। गामा को गर्म किया तो लैक्टम मिल रहा है। तीनों में ही अलग-अलग तरह का प्रोडक्ट मिला है। इसका मतलब तीनों का ही टेम्परेचर के प्रति जो व्यवहार होता है वो अलग-अलग तरह का होता है। ठीक है, तो यहीं पर हम इसके रिएक्शंस को खत्म करते हैं। अगले लेक्चर में amino acids खत्म हो जाएंगे और क्या शुरू हो जाएंगे? आपके पेप्टाइड शुरू हो जाएंगे। तो एक पार्ट आपका खत्म होगा, जो इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है वो आपका खत्म हो जाएगा नेक्स्ट लेक्चर में, और बाकी फिर आपके पेप्टाइड शुरू हो जाएंगे। और फिर तो पेप्टाइड के बाद protiens, ज़्यादा बड़ा नहीं है peptides, amino acid जुड़ेंगे, जुड़कर क्या बनाते हैं? peptides। Peptides की चेन जुड़ती जाएंगी, वो क्या बनाते हैं? पॉलीपेप्टाइड। और पॉलीपेप्टाइड जब जुड़ते जाते हैं तो वो क्या बनाते हैं? protiens. तो ये सारे के सारे आपस में क्या है? इंटरलिंक। और प्रोटीन से किसका निर्माण होता है? nucleic acids का। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.